हेलो गाइस, मैं रुखसार हसन,
मोहम्मद अशरफ।
मैं रहमतुल्लाह।
आप देख रहे हैं World Real Reaction YouTube channel. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक शेयर जरूर कर दें। चलते हैं आज की वीडियो के वीडियो के टाइटल है Fake News dene wale Chacha Exposed। अच्छा, पहले देखते हैं वीडियो, फिर देते हैं इस पर रिएक्शन।
नमस्कार दोस्तों, डीडी रिएक्ट के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है इंडिया और कनाडा के बीच जो जारी बवाल है उसके ऊपर। India banned Canadians visa, Pak public shocking reaction. चले भाई देखते हैं कि किस तरह के शॉकिंग रिएक्शंस आ रहे हैं।
बेहतरीन बेहतरीन हूँ आज।
Thank you so much sir, आपने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए। अच्छा सर, आपको इल्म होगा इस वक्त कनाडा और इंडिया के दरमियान जो ताल्लुकात हैं दिन ब दिन काफ़ी कशीदा होते जा रहे हैं। एक और खालिस्तान का रहनुमा आज कनाडा में कत्ल हो गया है। क्या कनाडा इसका इल्ज़ाम भी इंडिया पर देगा?
बिल्कुल, क्यों नहीं। देखें, इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनकी जो इंटेलिजेंस है वो पूरी दुनिया में अपना एक खेल खेलते हैं।
हम्म, ठीक है,
पाकिस्तान उसका मुंह बोलता सबूत है। वी आर दी विटनेस, ये ट्रू विटनेस है ना हम उसकी। ये कुलभूषण यादव को हमने पकड़ा हुआ है, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने उसे पकड़ा हुआ है।
ठीक है। हम्म,
तो वो यहाँ पिकनिक थोड़ी मनाने आया था, वो यहाँ पर बिलियन रुपए लेकर, इंडियन करेंसी लेकर आया था, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में या जो भी वो उसने कन्वर्ट करवाई हुई थी।
सही। हम्म,
वो ईरान जाता था, ईरान से पाकिस्तान आ जाता था। उसने मुख्तलिफ नामों से पासपोर्ट बनवाए हुए थे, उसने आईडी कार्ड बनवाए हुए थे।
अच्छा।
वो मुबारक अली के नाम से, कभी किसी के नाम से, वो गोल्ड का कारोबार वो उसको वो तशरी करता था।
हम्म,
अब वो हाजिर सर्विस नेवी का मिलिट्री ऑफिसर है, उसे मिलिट्री रैंक का वो ऑफिसर है, उसे अरेस्ट किया गया।
हम्म,
हमारी इंटेलिजेंस ने बड़ी मेहनत के साथ उसे ना सिर्फ गिरफ्तार किया और वो हमारे पास है। ये पूरी दुनिया के लिए हमारे पास एक नमूना है कि इंडिया का जो स्याह चेहरा है वो हमारे सामने है कि कुलभूषण यादव या उसके अलावा और बहुत सारे जो पकड़े हैं वो सब इनके सामने।
हम्म।
ये इसको उस बात का सबूत है कि।
खैर सर।
यार बड़े नादान हो आप यार, इतनी सारी जानकारियां हैं आपके पास कि वो, अ, बिलियंस ऑफ डॉलर्स रुपए लेकर आया था और ये करता था, मुबारक अली के नाम से था, ऐसा करता था, वैसा करता था। तो ये बात आपकी एजेंसीज को क्यों नहीं पता? ये बात आपके उस नालायक वकील को क्यों नहीं पता थी जिसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पाकिस्तान का केस लड़ा और केस हार गया? अब पता नहीं आपने जाकर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की, अ, जजमेंट जो थी वो जजमेंट पढ़ी कि नहीं पढ़ी, मुझे इस बात पर पूरा शक है, पढ़ी नहीं होगी आपने। उसको जाकर पढ़िए उस जजमेंट को।
उस जजमेंट में क्या लिखा गया है? आप मुझे यह बताइए कि क्यों इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले ने कहा कि फांसी पर रोक लगाई जानी चाहिए? क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी कोर्ट ने तो उसे फांसी दे दी थी ना। अच्छा चलिए उससे भी आगे मेरे इस सवाल का दे दो सर, बड़े पढ़े लिखे लग रहे हो आप, बड़े बोलने में भी बड़ा अच्छा हो, तो ये जवाब दे दो कि पाकिस्तान की सरकार ने नया कानून क्यों बनाया कुलभूषण जाधव के लिए? क्यों बनाया नया कानून, बता दो तो आप मुझे इस बात का। जब वो साबित हो चुका है कि वो जासूस है, जब वो साबित हो चुका है कि उसने इतने बड़े बड़े काम किए, फर्जी पासपोर्ट और ऐसा और वैसा, मतलब तो फांसी पर क्यों नहीं लटकाया जो आर्मी कोर्ट का फैसला था? इसका जवाब दे दोगे ना, जो कहोगे मैं आप मान जाऊंगा, लेकिन पुख्ता जवाब। इस बात का कोई सबूत आपने नहीं दिया कि वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स कोई खाता होता दिखा देते, कोई उसका प्रूफ दे देते। हवा हवाई बातें करनी हो तो मैं आपके बारे में कह दूं कि मैंने आपके खाते में एक लाख रुपए भेजे हैं इंडियन, मैंने आपको बोला है कि भाई आप जो हैं वो आ, सोना स्मगल करते हैं, मैंने आपसे खरीदा है सोना, तो मुझे इसका सबूत देना पड़ेगा ना। आपने आके तो बड़ी आसानी से बोल दिया कि जी बिलियन ऑफ डॉलर और ये और मुबारक अली और फलाना ढिमका, सबूत कहां है उसका? दिखा तो दो, दिखाओ तो सबूत। हवा हवाई बातें करनी तो बड़ी आसान है ना, बड़ी आसान। और आपने कहा कि पाकिस्तान इसका विक्टिम है कि इंडिया की जो एजेंसीज हैं वो काम कराती हैं, तो आपकी एजेंसीज क्या कर रही हैं फिर? आपकी एजेंसीज क्या कर रही हैं? बड़े, मैंने सुना कि आप यूट्यूबर भी हैं, मैंने सुना कि आप डॉक्टर भी हैं, अब पता नहीं कौन से वाले डॉक्टर हैं, आप थिंक पागलों के डॉक्टर तो नहीं है ना? खैर मुझे नहीं पता। ये बता दीजिए कि इमरान खान आपके पूर्व पीएम नहीं, पत्रकार इमरान रियाज खान किसे उठाया, किसने उठाया उसे? इंडिया की एजेंसी ने उठाया है कि आपके पाकिस्तान की एजेंसियों ने उठाया है? बता दीजिए। उस बेचारे का बाप जो है वो दर दर की ठोकरें खा रहा है महीनों से, कोई बताने को तैयार नहीं है। अच्छा छोड़िए, चलिए ये बताइए कि वो जो अरशद शरीफ था, क्या नाम था उस पत्रकार का जो केन्या में मार दिया आपकी एजेंसी ने? केन्या आपके बाप की जागीर नहीं है ना, आपके बाप का देश नहीं है ना। केन्या को तो जवाब देना पड़ेगा, किसने मारा? आपके पूर्व पीएम इमरान खान ने कहा था कि पाकिस्तानी एजेंसी ने मरवाया, इसका जवाब देंगे?
सर इंडिया इस चीज़ को नहीं मानता, आज तक इंडिया इस चीज़ को नहीं मानता और कहा गया है कि ये इंडिया पर एक इल्ज़ाम है। खैर अभी हम बात कर रहे हैं कनाडा की और इंडिया के ताल्लुकात की। क्या कहेंगे ताल्लुकात आपको मज़ीद कितने ख़राब होते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इंडिया ने जवाबन जो है इनके जो कह लें आप सफारतकार थे कनाडा के, उन्हें कहा है कि आप पाँच दिन के अंदर अंदर मुल्क छोड़कर चले जाएं।
देखें, Justin Trudeau, the Prime Minister of Canadian Prime Minister, he urged, उन्होंने ट्वेंटी जो जी एट, जी ट्वेंटी हुई कॉन्फ्रेंस, उन्होंने भी इस मसले को उठाया कि ये इसको सीरियसली ले और इसको सीरियस लेने के साथ साथ इसकी इन्वेस्टिगेशन करें and the culprit should be in the justice, वो जस्टिस उनका ट्रायल करवाएं।
बिल्कुल। हम्म, सही।
उन्होंने इसको सीरियस नहीं लिया और जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि ना तो हम प्रवोक करेंगे ना एस्केलेट करेंगे, हमारा मकसद सिर्फ ये है और हमने अपने एलाइड के साथ, अपने एलाइज के साथ, वो कहते हैं हम इन टच हैं, ये बड़ा सीरियस मैटर है और ये कनेडियन गवर्नमेंट के लिए इसलिए सीरियस है और बड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि उनकी अपने खुद मुख्तारी पे एक तमाचा लगा है, उनकी खुद मुख्तारी के ऊपर हरफ उठा है कि एक बाहर की इंटेलिजेंस आई है एंड they have, उन्होंने लोगों को परचेज किया है और रेंटेड कातलों से मरवा दिया है।
लेकिन सर देखें ये कनाडा की गवर्नमेंट के ऊपर खुद भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आप देखें जितने भी खालिस्तान के रहनुमा होते हैं या आप कह लें कि वांटेड क्रिमिनल होते हैं, वो कनाडा में ही जाके क्यों पनाह गज़ीर होते हैं। आप देखें कि अगर कोई इंडिया का वैसे स्टूडेंट या बिजनेसमैन कनाडा जाना चाहे उसके लिए मुश्किलात हैं, लेकिन ये खालिस्तान के जितने भी रहनुमा हैं, जितने भी वांटेड क्रिमिनल होते हैं, ये भाग भाग के कनाडा क्यों जाते हैं और कनाडा इनको पनाह क्यों देता है?
देखें, पूरी दुनिया में ऑस्ट्रेलिया को एक जगह बनाई गई थी कि काले पानी की सज़ा जो है ना ब्रिटिश एम्पायर में वहाँ दी जाती थी।
सही।
कहते जी जिसको सज़ा देनी है काले पानी की, दूर भेजना है तो उसे जनाब ऑस्ट्रेलिया भेज दो।
हम्म, ठीक है।
तो उन लोगों ने तो ऑस्ट्रेलिया को इतना
ये कहां से पढ़ लिया भाई आपने कि काले पानी की सजा ऑस्ट्रेलिया में भेजी जाती थी? कहां पढ़ी आपने भाई? कौन से पाकिस्तानी किताब है? क्या पढ़ते हो भाई? मदरसे से तो नहीं पढ़े ना, या व्हाट्सएप का ज्ञान तो नहीं ले रहे? ऑस्ट्रेलिया को अंग्रेजों ने बनाया काले पानी की सजा के लिए। अरे भैया, इसीलिए कहता हूं पाकिस्तानियों को पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है। ऑस्ट्रेलिया को अंग्रेजों ने बनाया, ओ जैसे भारत में अंग्रेज पहुंचे ना 1700 ईस्वी के आसपास, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया में भी 1788 में या कब पहुंचे थे अंग्रेज, वहां भी पहुंचे। जाके हिस्ट्री पढ़ो ना सर, इसीलिए कहता हूं मैं, बड़ी दिक्कत है पाकिस्तानी में, पढ़ते नहीं है, अंट शंट बंट कुछ भी बक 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 बोल देंगे और अपने आप को समझेंगे ओ मैं तो बड़ा एलीट टाइप का आदमी हूं यार, बड़ा ज्ञानी हूं मैं, इतना ज्ञानी हूं कि अभी 2 मिनट में जो है पर्दाफाश हो जाएगा मेरा।
ऑस्ट्रेलिया की हिस्ट्री पढ़ लो सर जाके ढंग से, पहली बात। और काले पानी की सजा ना अंडमान निकोबार में दी जाती थी अंग्रेज। अगर आपने अपने पूर्व घर, पूर्व देश भारत की हिस्ट्री ढंग से पढ़ी होती, पाकिस्तानी हिस्ट्री नहीं जो 75 साल पुरानी है, भारत की हिस्ट्री पढ़ी होती ढंग से, न्यूट्रल हिस्ट्री, तो आपको पता चलता कि काले पानी की सजा जो है वो अंडमान निकोबार में दी जाती थी, न कि ऑस्ट्रेलिया में। <laughs> धन्य ज्ञान है सर आपके। कौन सी क्लास तक पढ़े हुए ऐसे? अच्छा चलो कोई बात नहीं।
को इतना ज़बरदस्त बना दिया कि उस जैसा मुल्क किसी कॉन्टिनेंट में नहीं है। ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट देख लें, ऑस्ट्रेलिया की किसी भी शोबा है ज़िंदगी में देख लें, उन्होंने तो बड़ी, बहुत बड़ी तरक्की की है उन्होंने। तो ये कैनेडियन गवर्नमेंट का बहुत बड़ा दिल है, उनका दिल बहुत बड़ा है। Canadian prime minister Justin Trudeau एक खूबसूरत और इंटेलिजेंट पर्सन है। मैं कहता हूँ उनका दिल जो है पाकिस्तान के हवाले से और हिंदुस्तान के हवाले से या मुस्लिम्स के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त है, बड़ा एक्सपेंड दिल है। अब आप ये कहा कि आपने कहा जी जो क्रिमिनल है
इसलिए है ये भाई, इसलिए उसके प्यार में पागल हो गया है। ए भाई आप पर शक हो रहा है, आप कहीं कुछ और तो नहीं है ना? अच्छा चलो मजाक की बात थी। ये भाई इसलिए उसकी तारीफें कर रहा है क्योंकि वो खालिस्तानियों को सपोर्ट करता है, और खालिस्तानियों को कौन सपोर्ट करता है? पाकिस्तान करता है, आईएसआई करती है। इसके भी सबूत हैं, ढूंढ लेना मिल जाएंगे, आप ढूंढ लेना मिल जाएंगे। खालिस्तान के कई टॉप लीडर्स ना आपके यहां पाकिस्तान में पाए जाते हैं। याद है ना अभी हाल ही में दो को मारा गया था पाकिस्तान में ही, दोनों खालिस्तानी थे। तो इतना सबूत काफी है ना, इसलिए प्यार है। क्यों? क्योंकि वो 71 में जो बांग्लादेश टूटा था उसका बदला लेना है हमें भारत से तोड़कर और खालिस्तान को हवा देकर, है ना भाई साहब? सही बात बोली ना, दिल की बात।
या जो फ्रीडम फाइटर हैं या टेररिस्ट हैं वहाँ चले जाते हैं। मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता।
तो आपने खालिस्तानियों को फ्रीडम फाइटर बोला, तो याद रखना बलूचिस्तान में भी तो फ्रीडम फाइटर्स हैं कि नहीं हैं, है ना? आप अगर इधर फ्रीडम फाइटर बोलोगे तो हम इंडियंस भी तो फ्रीडम फाइटर बोलेंगे बलूचिस्तान वालों को। आप उधर सपोर्ट करोगे तो हम भी तो सपोर्ट करेंगे भाई। अरे हथियार नहीं भेज सकते, पैसा नहीं भेज सकते, मोरली तो सपोर्ट करेंगे जैसे आप कर रहे हो, है कि नहीं? न्यूटन का थर्ड लॉ पढ़ा है ना, याद रखना, every action has equivalent reaction.
याद रखना। <laughs>
आप देखें, आज़ादी राय, अपनी आज़ादी के लिए, अपना एक नज़रिया पेश करने के लिए अगर कोई मुल्क आपको पनाह देता है तो वो तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। और बरतानिया ने तो इस सब कंटिनेंट में तो सारे लोगों को नौकरियां दी हैं वहाँ पर, पाकिस्तान से और India, they depend on Canada. अब जिस जिस भाई सिख भाई को देखें वो कनाडा में वहाँ पर सेटल्ड है, इस तरह पाकिस्तानियों को देखें तो वो भी कनाडा में सेटल्ड है।
लेकिन आप कनाडा में क्राइम रेट भी देखें ना कितना ज़्यादा बढ़ गया हुआ है।
ये उनका, ये मैम उनका प्रॉब्लम है, ये हमारा प्रॉब्लम नहीं है। हमारा प्रॉब्लम ये है कि इस वाक़े के फ़ौरन बाद इंडिया और बरतानिया कनाडा के दरमियान जो कशीदगी है वो बढ़ेगी और इसके ऊपर वीज़ा जो पॉलिसी है शायद उसके ऊपर भी रिव्यू हो जाए इंडिया के हवाले से, इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू।
सर इंडिया ने कर दिया, इंडिया ने कर दिया, इंडिया ने कनेडियंस के वीज़ा सस्पेंड कर दिए। फिलहाल कोई भी कनाडा से इंडिया नहीं आ सकता, चाहे जो मर्जी पर्पस हो उनका।
ये उन्होंने अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ा मार दिया है।
अच्छा।
आप कनेडियन जो है उनका मुल्क बड़ा है ज्योग्राफी के एतबार से, वो वहाँ पर बेहतर मवाक़े हैं रोज़गार के, हर बंदा वहाँ पर जाता है अपनी मईशत को अपने घर के लिए एक अच्छे ख्वाब और सपने हसीन लेकर, तो वहाँ पर उन्हें वापस तकवीत मिलती है। आप ये इंडिया ने अगर किया है तो इंडिया ने तो मेरा ख्याल से एक फजूल सा, वो जैसे बबल ब्लो नहीं करते आप, ये ये बबलिंग जो, जो उड़ाते हैं, तो इस तरह एक बबल उड़ाया उसने, मेरे ख्याल से इसका कोई ख़ास उसका इम्पैक्ट नहीं होने वाला।
मुझे लगता है इसका नुकसान कनाडा को होने वाला है। अगर कनाडा इंडिया के लिए वीज़ाज बंद करता है तो आप देखें हर साल तीन लाख से ज़्यादा इंडियन स्टूडेंट कनाडा जाते हैं पढ़ने के लिए, जिससे कनाडा को मिलियन ऑफ डॉलर का फ़ायदा होता है। इंटरनेशनल इंडियन स्टूडेंट कनाडा में जाकर पढ़ता है, वहाँ पे बिजनेस भी करता है, उनकी इकॉनमी को डेवलप करता है। तो अगर कनाडा इसका कोई रिएक्शन देता है या इंडिया के वीज़ाज, इंडियंस के वीज़ाज बैन करता है, सस्पेंड करता है, तो मुझे लगता है इसका नुकसान कनाडा को होगा और इस सारे मामले का नुकसान भी कनाडा को हो रहा है, इंडिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा।
मैं आपकी इस बात को ज़रा थोड़ा सा अपोजिट लेता हूँ, इसका ज़्यादा नुकसान इंडिया को होगा।
सही। वो कैसे?
वो इस तरह कि कनाडा बहुत बड़ी यहाँ से चीज़ें परचेज करता है, इंडिया में मंडी है।
हम्म।
अगर यहाँ इस तरह इस नहज पर तल्लुकात चले गए, इस हालात पे चले गए कि सफारती जंग शुरू हो गई और एक दूसरे की वीज़े बंद कर दिए गए, तो इसका बराह रास्त जो इंडा जो डायरेक्ट जो नुकसान है वो इंडिया का होगा, क्योंकि उस उसके लिए तो मसला ही नहीं है।
हम्म।
वो कहीं से मैन पावर ले लेगा, वो कहीं से स्कॉलरशिप दे देगा, पाकिस्तानियों के लिए खोल देगा, बंगालियों के लिए खोल देगा। मिडल ईस्ट में और सारे ममालिक हैं, या वो इंडियन ही लायक रह गए हैं पूरी दुनिया में कि वही कारनामा दिखा सकते हैं। मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। पाकिस्तानी बहुत जीनियस है, पाकिस्तान पूरी दुनिया में छाए हुए हैं, doctor, engineers, architect, every show business में भी ग्लैमरस। मैं आपकी कोई भी शोबा ज़िंदगी उठा के देख लें तो Pakistan is the number one. उसके बाद बंगालियों को वो लेंगे, बंगालियों के लिए खोलेंगे।
सर मैं अब मैं अब आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करती। अब आप देखें कि यूएसए की बात करें, जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, Google, Microsoft, Adobe, Nokia, Twitter, इन तमाम के सीईओज इंडियन हैं। आप कह रहे हैं पूरी दुनिया में पाकिस्तानी छाए हुए हैं, मुझे तो लगता है पूरी दुनिया में इंडियंस छाए हुए हैं।
देखें, मैं फिर अपने मुल्क की ही तायीद करूंगा। देखें, कनाडा गवर्नमेंट जो है कभी भी इंडिया के सामने घुटने नहीं टेकेगी।
इसकी बातें सुनकर मुझे हंसी आ रही है कि कोई इतना बड़ा जाहिल कैसे हो सकता है यार, कोई इतना बड़ा बेवकूफ कैसे हो सकता है यार। चैलेंज है भाई आपको, एक दो पाकिस्तानी आप मुझे बता दें, एक दो पाकिस्तानी जो किसी बड़ी मल्टी मल्टीनेशनल कंपनीज के सीईओ हैं, जो उन कंपनीज को चला रहे हों। और मैं आपको स्क्रीनशॉट चस्पा कर देता हूं, आप इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। वैसे पढ़ने की आपकी आदत लग नहीं रही है मुझे, आप मदरसा छाप लग रहे हैं और वही व्हाट्सएप ज्ञान वाले लग रहे हैं। इस लिस्ट में देख लीजिए कि किन किन कंपनियों को इंडियंस चला रहे हैं, और आप इनके बदले मुझे पाकिस्तानी एक लिस्ट दे दो जो इसी लेवल के हो, मतलब गूगल जैसी कंपनी का सीईओ इंडियन हो, यूट्यूब जैसी कंपनी का सीईओ, सॉरी गूगल जैसी कंपनी का सीईओ पाकिस्तानी हो, यूट्यूब जैसी कंपनी का सीईओ पाकिस्तानी हो, आईबीएम जैसी कंपनी का सीईओ पाकिस्तानी हो। मतलब इतनी बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं, और टुच्चे मुच्चे नहीं कि ट्रक की एक कंपनी खोल दी है उसके पास डेढ़ सौ ट्रक है, उसका सीईओ जो है वो पाकिस्तानी है। <laughs> बहुत बड़ा प्रोपेगैंडिस्ट है, मैं बता रहा हूं, मुझे एकदम लग रहा है बहुत बड़ा प्रोपेगैंडिस्ट लग रहा है मुझे।
इंडिया को ही आखिरकार घुटने टेकने पड़ेंगे।
सर, इंडिया ने घुटने टेकने होते तो इंडिया घुटने टेक चुका होता।
इंडिया की, इंडिया, इंडिया की
इंडिया ने जवाबन उनका सफारतकार निकाल दिया है और इंडिया ने कनेडियंस के वीज़ाज जो हैं वो सस्पेंड कर दिए हैं। अगर इंडिया को फ़र्क पड़ता होता तो इंडिया इतना बड़ा इकदाम कभी ना करता।
देखिए, मैं लेट मी जस्ट मैं आप थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बताऊंगा। पहले कनाडा ने एक एडवाइजरी जारी की अपने शहरियों के लिए।
ठीक है, ठीक है,
उन्होंने कहा जी फलां फलां उत्तर प्रदेश, यूपी, इंडियन पंजाब और कश्मीर में ना जाएं।
ठीक है,
उन्हें पता है ना, देखिए पता है कि ये लोग कभी भी किसी के खैर ख्वाह नहीं है, ये एक्सट्रीमिस्ट है, ये एक फसादी है, पूरी दुनिया में फसाद करवाते हैं और किराए के उजरती कातल लेके ये करवाते हैं।
ठीक है। अच्छा
पाकिस्तान में भी ये पाकिस्तानी का सफर है। अब ये टारगेट किलिंग हो रही है, अगवा हो रहा है, ये भत्ता शाता, ये सब कौन करवा रहा है? इंडिया ही है। फिर हमने जो इतने सारे विक्टिम्स पकड़े हैं, कुलभूषण इसका सबसे बड़ा नमूना है एक। अब
अच्छा, कभी हम इल्ज़ाम इंडिया पे लगाते हैं, कभी हम इल्ज़ाम जो है अफगानिस्तान पर लगाते हैं। हम एक जगह टिकेंगे भी कि नहीं?
अफगानिस्तान सारा गलत नहीं है ना, अफगानी सारे गलत हैं। उसमें देखिए हमारे मुल्क में भी क्राइम होते हैं, कनाडा में भी क्राइम होते हैं, इंडिया में भी क्राइम होते हैं, every part of the world crime होते हैं। अब उस क्राइम, सारे क्राइम को वो one percent, zero point one percent होती है, उसमें सारे मुल्क का या उस कौमों का कसूर नहीं होता।
ठीक है,
वो चंद एक लोग होते हैं जो ये करते हैं और अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए करते हैं। इसी तरह अफगानी जो है वो सारे हमारे भाई हैं। उन्होंने देखिए रशियन वॉर हुई थी,
सारे भाई हैं और पिछवाड़े में झत्तर मार रहे हैं, सारे भाई हैं। <laughs> तुम लोग इसी बुलावे में रह जाना अच्छा है। मैं तो फिर कहूंगा ऐसे लोगों की संख्या पाकिस्तान में ज्यादा होनी चाहिए।
हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है बॉस।
उसमें ये मुजाहिदीन इन्होंने काम किया, पाकिस्तान ने पूरा साथ दिया, पनाह दी, पच्चीस छब्बीस लाख अफगानियों को अपने घरों में जगह दी, अपने हिस्से की रोटी आदि उससे खिलाई, अपना उसको पाला, अब उसकी पूरी एक जनरेशन पाल दी है।
सही।
चल झूठे, झूठ बोलने में जरा भी शर्म नहीं आती। तुमने अफगानियों को क्यों रखा मैं बताऊं? फिर मैं कहता हूं जाकर पढ़ा कर। मिलियन ऑफ डॉलर्स के लिए रखा तुमने अफगानियों को। आज डॉलर्स आने बंद हो जाए पाकिस्तान में अफगान रिफ्यूजी के नाम पे, तुम एक अफगानी को नहीं रखोगे। और ये बात अफगानी जानता है, इसलिए वो आपसे नफरत करता है। साथ में ये स्क्रीनशॉट चस्पा कर रहा हूं, देखो अमेरिका से अ-, अ, अफगानी रिफ्यूजी के नाम पे कितने मिलियन ऑफ डॉलर्स आते हैं। ओह, आधी रोटी दी है। <laughs> वो अपना कमाते खाते हैं, आधी रोटी नहीं दी है, वो मेहनत मजदूरी करते हैं। क्या तुमने रिफ्यूजी कैंप बना दिया है और कैंप में सब कुछ फ्री दे रहे हो कि हमने अपनी रोटी दी है? हर अफगानी अब पाकिस्तान में नौकरी करता है, काम करता है, मेहनत करता है, उससे जो पैसे कमाता है वो अपना घर पालता है, अपना खुद खाता है। झूठे बेईमान कहीं के। और ये जो मिलियन ऑफ डॉलर्स आते हैं वो तुम लोगों के ऊपर खर्च हो, खैर तुम लोगों के तो ऊपर नहीं होता, तुम लोगों तो भेड़ बकरी हो ना बेसिकली पाकिस्तान की जनता के लिए, अ, पाकिस्तान की सरकार के लिए। वो जनरल नेता सब लेके जाते हैं। बड़े झूठे हो यार, प्रोपेगेंडा भाई जबर कर रहा प्रोपेगेंडा ये।
आप ये कहना कि सारे अफगानी गलत है, न, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। चंद एक अफगानी होंगे जो रुपयों की लालच में आके, पैसों की लालच में आके या इस लोगों में ट्रैप हो जाते हैं। ट्रैप तो कहीं भी किया जा सकता है ना किसी को भी। जैसे हमारे एक ब्रिगेडियर साहब को ट्रैप कर लिया था नेपाल में, तो वो आज तक रिटायर्ड ब्रिगेडियर नहीं मिले, इंडियन इंटेलिजेंस ले गई वो, जिस तरह भी उन्हें कुछ चमक चमक दिखा के, इसी तरह उनका भी हो गया। तो ये सारी गेमें तो होती रहती हैं, लेकिन इससे ये कहना कि जी कनाडा घुटने टेक देगा या क्राइम रेट बढ़ जाएगा, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। इंडिया को हर हाल में घुटने टेकने पड़ेंगे। उसकी पूरी की पूरी ओवरसीज जितनी वो इकोनॉमी है ना, उसका दारोमदार कनाडा के ऊपर है।
मेरा नहीं ख्याल इंडिया घुटने टेकेगा। अगर इंडिया ने घुटने टेकने होते तो इंडिया इतने सीरियस किस्म के इकदाम ना करता सर।
चलें, let me let me India ने भी एडवाइजरी जारी की ना, उन्होंने कहा जी कनाडा नहीं आप जाएंगे तो क्या होगा, वो आप अपनी खिड़की बंद कर रहे हैं।
ठीक है।
एक ताज़ा हवा का जो यूरोपियन, उसका तो वो पूरी दुनिया में उसका एक असर रसूख है। कनाडा यूरोपीय यूनियन का एक लाडला बेटा है।
अच्छा,
जस्टिन ट्रूडो एक बेहतरीन इंसान है जिसकी पूरी दुनिया में रेपुटेशन है।
तो सर अभी तो उनके ऊपर भी अब
Let me let me explain करने दो थोड़ा सा please, I am sorry to say. आप देखें कि
जस्टिन ट्रूडो की रेपुटेशन है। अरे भाई धन्य हो यार, तुम जाकर कनाडा की मीडिया को जरा फॉलो करो। जस्टिन ट्रूडो का अपने देश में रेपुटेशन नहीं है। अभी एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे के रिजल्ट में देखो क्या रेपुटेशन है उसकी।
घंटा रेपुटेशन है। और वर्ल्ड में कहते हो, अभी पिछली जी ट्वेंटी में जो बाली में हुई थी, उसमें जिनपिंग ने ऐसी वीडियो में लताड़ लगाई है ट्रूडो को। देखा नहीं तुमने वीडियो? नहीं देखा होगा, अनपढ़ आदमी हो ना तुम यार, बस बकर बकर बकबक करते हो। उसके पहले भी कई वर्ल्ड फोरम पे जो मीटिंग्स हुई हैं, उसमें लोगों ने तो जस्टिन ट्रूडो से हाथ मिलाने से ही इनकार कर दिया, मुंह घुमा लिया।
In front of the flag. Please look in the direction of the photographer in front of the flags. Dear sitting near Prime Minister Abe, please look to the back in the direction of the photographers in front of the flags.
और आप कहते हो कि लाडला है यूरोपियन यूनियन का। अरे बाप रे बाप,
कि जस्टिन ट्रूडो सिर्फ मुसलमान नहीं है, लेकिन काम सारे उसके मुसलमानों वाले हैं। खुदा की कसम, काश वो मुसलमान होता तो मैं जाके सबसे पहले उसका हाथ चूम लेता। आ उसके सारे काम है, वो हमारी ईद उल अज़हा आती है, ईदें आती हैं, वो मुबारकबाद पेश करता है, रमज़ान आता है मुबारकबाद पेश करता है, कोई हमारा इस्लामी त्यौहार आता है वो तो मुस्लिम कम्युनिटी से लव करता है, इसी तरह वो इंडियन कम्युनिटी से भी लव करता है। लेकिन ये कहना कि वो इंडियन गवर्नमेंट के सामने घुटने टेक जाते, इम्पॉसिबल। उसकी सारी जो ओवरसीज इनकम आती है ना, जो सरमाया आता है कनाडा से, वो सारा हिंदुस्तान में आता है। तो ये बंद करेंगे तो हिंदुस्तान को डायरेक्टली नुकसान होगा, कनाडा को कोई नुकसान नहीं होने वाला।
लेकिन सर अभी बंद तो सारा इंडिया ने किया ना।
वो उसने अपना नुकसान किया है, कनाडा नहीं कर रहा। उन्होंने कहा we no we don't not provoke, हम कोई एस्केलेट भी नहीं करेंगे। ये बड़ा क्लियर कट उसके प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दी है। फिर उन्होंने अपनी असेंबली
अबे जाहिल, <laughs> तुझे जरा भी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की समझ नहीं है, जरा भी नहीं है, निहायत ही जाहिल आदमी हो। मैं कुछ नहीं कहूंगा सना, मैं आपको कहता हूं, आप जाकर कनाडा की मीडिया, कनाडा के अखबार, कनाडा का न्यूज चैनल सर्च करिए और वहां पर देखिए कि इस ट्रूडो के इस, क्या कहूं मैं, भारी ब्लंडर पर वहां की मीडिया, वहां के लोग क्या कह रहे हैं, तब आपको बात समझ में आएगी कि जो मैं बात क्या कह रहा हूं। <laughs>
में खड़े होकर कहा है कि वी जस्ट वांट कि इंडिया इस मसले को सीरियसली ले, हम अपने एलाइज के साथ हैं, उनके साथ टच है। अमेरिका ने कहा, बरतानिया ने कहा दिया, न्यूजीलैंड ने भी कह दिया, ऑस्ट्रेलिया ने भी कह दिया। तो ये चार पांच उसके जो अपने बहन भाई हैं, क्योंकि उनके चाचे मामे ही हुए ना, उन्होंने तो कह दिया वो इतनी इज्जत तो किसी और मुल्क को नहीं करेंगे।
जी जी।
वो कनाडा को क्यों नाराज करेगा अमेरिका, क्यों ऑस्ट्रेलिया नाराज करेगा, क्यों न्यूजीलैंड करेगा, क्यों यूनाइटेड किंगडम करेगी?
हम्म
वो तो उनके अपने चाचे बाबे हैं, वो कनाडा से ज़्यादा प्यार करते हैं, वो उसका असर रसूख ज़्यादा है।
हम्म सही।
और इंडिया का असर रसूख भले सब कंटिनेंट में होगा, मैं तो इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। इंडिया के अपने मिलियन बिलियन लोग वहाँ जाते हैं और वहाँ जाके बिजनेस पैसा कमा के इंडिया में लाते हैं। आज अगर इंडिया में जो मौज बहार है ना, वो सारी कनाडा की मरहून मिन्नत है।
अच्छा, मुझे समझ नहीं आ रही कि किस तरह इंडिया को नुकसान होगा। दुनिया की पांचवी बड़ी इकॉनमी है, कनाडा में इनके लाखों की तादाद में हर जा, हर साल जाके स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, बिलियन ऑफ डॉलर का कनाडा को फ़ायदा देते हैं। उसके बावजूद भी आप कह रहे हैं जी इंडिया को नुकसान होगा, कनाडा को नुकसान नहीं होगा। मुझे ये बात तो समझ नहीं आ रही। मैं चाहूँगी कि मेरे व्यूअर्स इस बात का जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि अब आपको मज़ीद इंडिया और कनाडा के हालात किस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं?
मेरे ख्याल से ये हालात और ज़्यादा ख़राब होंगे।
ठीक है।
और इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अगर बात करूँ तो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं इसमें। वो इतना ज़्यादा जो ओवरसीज़ पैसा कमा के भेजते हैं ना, वहाँ पर वो अगर वो पढ़ने जाते हैं, स्कॉलरशिप लेते हैं, तो उसके बदले वहाँ जॉब भी लेते हैं और सेटल डाउन भी होते हैं। उनकी वीज़ा पॉलिसी आप उठा के देख लें, वो सेटल डाउन करते हैं वहाँ।
तो सर आप देखें ना कि वो सस्ते दामों वहाँ पर जॉब भी तो करते हैं, उनका बिजनेस बढ़ाते हैं, रेवेन्यू जनरेट करवाते हैं कनाडा को।
नहीं, ये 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 एक ये एक अलग इशू है, ये एक अलग बात है। आप देखिए अपने मुल्क में आप गैर मुल्कियों को लेते हैं और वहाँ उनको इतना बड़ा इंसेंटिव देते हैं, आप उन्हें तालीम दे रहे हैं, मुफ्त तालीम दे रहे हैं, साथ चले मुफ्त नहीं दे रहे, स्कॉलरशिप तो दे रहे हैं ना।
सर मुफ्त नहीं दे रहे, मुफ्त नहीं दे रहे, डॉलर्स में पे करते हैं वो लोग।
आप डॉलर में पैसे तो आपको टेक्नोलॉजी वो कितना अच्छा इल्म सिखा रहे हैं, कितना ज़बरदस्त आपको नॉलेज मुंतकिल करते हैं, फैसिलिटी देते हैं, फिर आपको वहाँ पर सेटल करते हैं, आपको अपॉर्चुनिटी देते हैं कि इक्वल टू योर जॉब आपको यहाँ पर जॉब करें।
हम्म।
तो
सर इसीलिए देते हैं ना कि उनका रेवेन्यू जनरेट होगा, उनकी इकोनॉमी बढ़ेगी, वो अपना फ़ायदा देखते हैं।
ये हर
हर, मैंने आपको पहले भी बताया है कि हर साल तीन लाख से ज़्यादा इंटरनेशनल इंडियन स्टूडेंट कनाडा जाते हैं पढ़ने के लिए। 2021 की रिपोर्ट है कि सिक्स बिलियन डॉलर का प्रॉफिट होता है कनाडा को सिर्फ और सिर्फ इंडियन स्टूडेंट की वजह से, जो कि स्टडी के साथ साथ वहाँ पर उन्हें बड़े कम पैसों में जॉब्स भी करते हैं वहाँ पे।
देखें कनाडा जैसे मुल्क के लिए मुश्किल नहीं है।
अच्छा।
उसका पड़ोसी जो नेबरिंग कंट्री है वो यूएसए है, उनका बॉर्डर नहीं है, ना ही उनका कोई वीज़ा पॉलिसी है। मैन पावर कनाडा या अमेरिका कोई कहीं से भी वो ले लेगा, कहीं से भी
इस भाई को कैसे समझाऊं मैं, इस भाई ने दुनिया देखी नहीं है, भाई पढ़ता नहीं है। अबे अकल के अंधे, भारत से या पाकिस्तान से या बांग्लादेश से लोग क्यों रखते हैं अपने यहाँ काम करने के लिए? क्योंकि अगर एक वो अमेरिकन बंदे को रखेगा ना, एक इलेक्ट्रिशियन बता रहा हूं, अगर एक इलेक्ट्रिशियन रखेगा ना, एग्जांपल दे रहा हूं, इलेक्ट्रिशियन रखेगा अमेरिकन, तो उसको देने पड़ेंगे एक हजार डॉलर। और वही भारत, पाकिस्तान या बांग्लादेश में रखेगा ना तो उसको देने पड़ेंगे सौ डॉलर। तुझे अंदाजा है तो क्या बात कर रहा है भाई? सही बात है यार।
से भी स्टूडेंट आ जाए वो अच्छी अच्छी ऑफर मिल जाएगी और लोग अवेल करेंगे। हमारे पाकिस्तान में लोग बैठे हुए हैं, अफगानिस्तान में लोग तालिब इल्म जो इंडिया में बेचारे खुआर हो रहे हैं, उनको वहाँ सुना एक्सटेंड नहीं कर रहे वीज़े उनके, तो वो तो सारा रिवर्ट हो जाएगा सब कुछ। इंडिया के लिए नुकसानदेह है, दे है वो पीछे सेटबैक होगा उनको और पूरी दुनिया जो है वो आगे आ जाएगी और उनको मौका मिल जाएगा जो लोग पीछे सफर्ड है।
मेरे ख्याल से ये कनाडा का किसी भी लिहाज से नुकसान नहीं है, इंडिया का अपना नुकसान होगा। इंडिया को जो इतनी ज़्यादा इनकम होती है, वो अपनी जो ग्रेन्स बेचता है, जो अपनी प्रोडक्ट्स बेचता है, वहाँ पर खपत होती है, वो उसका बहुत बड़ा नुकसान होगा और शायद बहुत सारे ऑर्डर्स भी कैंसिल हो जाएं, बहुत सारी एक्सपोर्ट भी वो जो है ना वो हो जाए कैंसिल। उससे ज़्यादा डायरेक्टली नुकसान जो है वो इंडिया को होने जा रहा है। तो इंडिया ने जो कमाई जी ट्वेंटी में की थी ना, वो सारा उसका छाबड़ा उलटता हुआ नजर आ रहा मेरे ख्याल से, मेरे ओपिनियन से।
भाई इसीलिए कहता हूं कुछ भी बोलो, लेकिन तुम लोग की तो आदत नहीं है ना, सही बात तो बोलोगे नहीं, सही बात नहीं बोलोगे, सही बात मैं बताता हूं। अच्छा चलो, रियूटर की रिपोर्ट पे तो भरोसा करोगे, इंटरनेशनल एजेंसी है, इंडिया के नहीं है ना इंडिया के किसी बंदे की है। उसकी रिपोर्ट कहती है, <laughs> पढ़ के नहीं आया है बंदा, पढ़ के ही नहीं आया। उस <laughs> उसकी रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में जो पिछला साल बीता है उसमें दोनों देशों के बीच 8 बिलियन डॉलर्स की ट्रेड हुई है, 8 बिलियन डॉलर। ध्यान से सुनना, सबूत दे रहा हूं, तुम्हारी तरह लफाजी और बकवास नहीं कर रहा जो तुम प्रोपेगेंडा फैला रहे हो। तो इंडिया ने एक्सपोर्ट किया कनाडा को 4 बिलियन डॉलर और कनाडा से इंपोर्ट किया 4 बिलियन डॉलर। मतलब जितने का सामान हमने मंगाया उतने का सामान हमने भेजा, मतलब दोनों की ट्रेड बराबर है, 4-4 बिलियन डॉलर की है। ठीक है, अब पता नहीं ये ट्रेड वाली बात समझ में आएगी कि नहीं आएगी तुम्हें, अब इसका मैं क्या जवाब दूं। <laughs> और तुम कह रहे हो कि जी नुकसान भारत को होगा। सुनो, रियूटर की ही रिपोर्ट कहती है कि comprehensive economic partnership agreement CEPA के मुताबिक कनाडा और इंडिया के बीच जो है वो टू वे ट्रेड जो है वो करीब करीब जो अभी बताई है मैंने उससे 6.5 बिलियन डॉलर्स बढ़ जाएगी और इससे कनाडा की जीडीपी में 3.8 बिलियन से 5.9 बिलियन डॉलर 2035 तक इजाफा होगा। अबे अकल के अंधे, कनाडा के इकोनॉमी में इतना इजाफा होगा भारत से कारोबार करने पर, तो नुकसान किसका होगा बे? अनपढ़ आदमी, न वर्ल्ड पॉलिटिक्स की समझ है, न जियो पॉलिटिक्स की समझ है, न इकोनॉमी की समझ है, बस बाक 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 बोल दिया। <laughs> मुझे हंसी आ रही है यार, बहुत भयानक तरीके से हंसी आ रही है मुझे।
तो आपके अकॉर्डिंगली इस मसले का हल क्या है, अब क्या होना चाहिए?
मसले का हल ये है कि इंडिया माने अपनी जिम्मेदारी कि उन्होंने आज से नहीं 85 से वो ये खेल खेल रहे हैं।
अरे इंडिया क्यों माने?
आरोप कनाडा ने लगाए हैं, सबूत कनाडा पेश करे, इंडिया को दंगा कर दे पूरी दुनिया में, इंडिया को बेइज्जत कर दे पूरी दुनिया में, सबूत लेकर आए। इंडिया भी तो यही कह रहा है ना कि भाई आपके पास सबूत हैं, आप सबके सामने लेकर आओ। और फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन भाई साहब, आपने लगता है कि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर और उसकी फॉरेन मिनिस्टर का बयान ढंग से सुना नहीं।
Over the past number of weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. Any involvement of a foreign government in the killing of a Canadian citizen on Canadian soil is an unacceptable violation of our sovereignty.
The allegations uh, that a representative of a foreign government may have been involved in the killing of a Canadian citizen here in Canada on Canadian soil is not only troubling, but it is completely unacceptable. If proven true, this would be a grave violation of our sovereignty, and as of today, and as a consequence, we've expelled a top Indian diplomat from Canada.
सुन लिया? कनाडा की फॉरेन मिनिस्टर क्या कह रही हैं? मे बी इन्वॉल्व। अंग्रेजी इतनी पता है ना, मे बी इन्वॉल्व का मतलब क्या होता है? उन्होंने ये नहीं कहा कि इंडिया इज इन्वॉल्व, उन्होंने कहा मे बी इन्वॉल्व। जस्टिन ट्रूडो ने भी नहीं कहा हमारे पास क्रेडिबल एलिगेशंस हैं, क्रेडिबल सोर्सेस से मिले, हम एलिज करते हैं। एलिज का मतलब क्या होता है? हम आरोप लगाते हैं। ये नहीं कहा कि इंडिया है। और जाकर कनाडा की मीडिया पढ़िए, अगर आप में दम है, ओपन चैलेंज है, कनाडा की मीडिया पढ़िए और कल को लेकर आइए मुझे सबूत। कनाडा की मीडिया क्या सवाल कर रही है, क्या चर्चा कर रही है कि भाई हमें तो कुछ पता ही नहीं, हमें सबूत तो दिखाओ, किसी को कोई सबूत तो दो। भारत भी यही कह रहा है भाई सबूत दे दो। अनपढ़ पाकिस्तानी जब अपने आप को साबित करने लगता है ना कि मैं बहुत पढ़ा लिखा हूं, तो मुझे वो रंगा सियार वाली कहानी आ जाती है। वो सियार जो है वो रंग कर खुद को वो समझ लेता है, जैसे ही बारिश होती है ना धुल जाता है उसका, तो सब आ जाता है, ये तो सियार है यार, ये वही रंगा सियार लग रहा है मुझे।
वो सिखों को पूरी नस्ल कुशी कर रहे हैं उनकी एक प्लांट के जरिए, वो इस आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए कर रहे हैं। आप देखें गोल्डन टेम्पल पे हमला पाकिस्तान ने करवाया था या किसी और मुल्क ने, कनाडा ने करवाया था? नहीं, इंडियन खुद सिक्योरिटी फोर्सेस ने किया था, इंडियन इंटेलिजेंस ने किया था। उनकी लिस्टें बनाकर उन्हें चुन चुन के मारा। और घर में घुसने का जो ये राग लापते हैं ना रोजाना सुबह शाम हम सुने जी घुस के मारेंगे घर में, तो ये वाकई घर में चोरों की तरह घुस के मारते हैं और मरवाते हैं लोगों को। इसका बड़ा ये हरदीप सिंह जो एक बहुत बड़ा लीडर था खालिस्तान का, मैं कहता हूँ खालिस्तान भी उतना ज़रूरी है जितना कश्मीर ज़रूरी है, जितना फ़लस्तीन ज़रूरी है। दुनिया में जहाँ कहीं भी आज़ादी की जंग लड़ी जा रही है, उस लिहाज से सिखों को एक अलहदा तशख़्ख़ुस मिलना चाहिए, उनका अलहदा अपना स्टेट होनी चाहिए जहाँ पर वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सके।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय।
तो भाई याद रख, तेरी ही बातों को कहूंगा, तेरा ही फॉर्मूला हिंदुस्तान के लिए चल रहा है ना, वहां भी सपोर्ट मिलेगा। बलूचिस्तान में चल रहा है ना, वहां भी सपोर्ट मिलेगा। तुम्हारा ही फॉर्मूला, आजादी की तहरीकें, टीटीपी वालों को भी सपोर्ट मिलेगा फिर तो, वो भी पख्तूनिस्तान चाहते हैं, उनको भी दिलाएंगे, डोंट वरी। बाकी तो अंदर से पड़ रही है ना। अब आते हैं जी कि आपने बड़ी बड़ी बातें कर ली जी, बड़ा नुकसान हो जाएगा इंडिया का और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। अच्छा, आपको पता है कि कनाडा से इंडिया को कितनी रेमिटेंस आती है? आप जो अभी अभी बक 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 कर रहे थे ना, ये कमा के भेजते हैं और वो कमा के भेजते हैं, ऐसा कमा के भेजते हैं, ऐसा कमा के भेजते हैं, डेटा पढ़ लो। सुनो, 2020-21 में जो रेमिटेंस आए उसकी डिटेल दे रहा हूं मैं। इंडिया में तुम्हारे पास तो रेमिटेंस आती भी नहीं है ना, पता नहीं 8-10 बिलियन डॉलर की आई होगी। चलो छोड़ो यार, पाकिस्तान तो वैसे ही सारा भिखारी है। अमेरिका से नंबर 1 रेमिटेंस आता है 23.4 बिलियन डॉलर्स। यूएई से तुम्हारा Islamic brother <laughs> 18 billion dollars, United Kingdom 6.8 billion dollars. और कनाडा का नंबर पता है कहां आता है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12वें नंबर पर आता है जी कनाडा रेमिटेंस के मामले में, 0.6 बिलियन डॉलर। मतलब अगर आपको तो बिलियन विलियन में समझ में नहीं आएगा, तो 100 रुपए जैसे मान लीजिए टोटल 100 रुपए का रेमिटेंस आता है टोटल मान लीजिए ओवरऑल, उसमें से कनाडा से बस 60 पैसे आते हैं, 60 पैसे, सिक्स जीरो, सिक्सटी पैसे। भारत का बड़ा नुकसान हो जाएगा जी भाई साहब, भारत की इकोनॉमी चरमरा जाएगी, भारत घुटनों पर आ जाएगा। दोनों देशों के बीच 8 बिलियन डॉलर का कारोबार होता है, 4 आपके 4 हमारे, यानी कि बराबर का मामला है। हमारा बड़ा नुकसान होगा जी। भारत का सामान तो बिकेगा नहीं, तो जो 4 बिलियन डॉलर का सामान हम कनाडा से खरीदते हैं, वो हमारी इतनी बड़ी मंडी में कहां से आएगा फिर? रेमिटेंस 0.6 बिलियन, 100 रुपए में से 60 पैसे, और हमारा नुकसान होगा। हाँ, पाकिस्तान के लिए बड़ी रकम है, मैं मानता हूं कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी रकम है, बहुत बड़ी रकम है पाकिस्तान के लिए भाई। अच्छा, आपने कही कि ये प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट, देखिए कनाडा की तरफ से इंडिया को क्या-क्या एक्सपोर्ट होता है जी? मिनरल प्रोडक्ट्स होते हैं, वेजिटेबल प्रोडक्ट्स होते हैं, मेटल्स होता है, केमिकल है, पेपर गुड्स है, ये सारे हैं। 36% मिनरल प्रोडक्ट्स, पेपर गुड्स। ये अल जजीरा की रिपोर्ट है भाई, हम मेरी नहीं है, ये मेरी रिपोर्ट नहीं, अल जजीरा की रिपोर्ट है, आपका इस्लामिक ब्रदरहुड वाला।
इंडिया से क्या क्या जाता है कनाडा जी? केमिकल प्रोडक्ट जाते हैं बीस परसेंट, मशीन जाती है दस परसेंट, टेक्सटाइल का सोलह परसेंट है, मेटल्स का चौदह परसेंट है, प्लास्टिक और ये सब जाता है। तो दोनों तरफ से बंद हो जाएगा जी। ना हमारे चार बिलियन खर्च होंगे और ना हम चार बिलियन कमा पाएंगे, तो हमारे ऊपर तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना यार। हम कनाडा को चार बिलियन देते थे और बदले में कनाडा से चार बिलियन लेते थे। अब हम ना चार बिलियन देंगे ना चार बिलियन लेंगे, तो जीरो। क्या फर्क पड़ा? इतनी तो मैथ समझ में आती होगी ना आपको। मैथ में भी मुझे लग रहा है गड़बड़ है मामला आपका, समझे? तो इतने सारे मैंने फैक्ट्स दिए हैं, इन फैक्ट्स को जरा समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। और बाकी मुझे पता है कि आप सुधरने वाले हैं नहीं, क्योंकि आपके पास मदरसा मदरसा छाप वाला ज्ञान है। बुरा मत मानिएगा आप लोग भाई, ऐसे ही थोड़ा मैं सरकास्टिक वे में भी कहता हूं। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।
तो जी वीडियो ख़त्म हो गई, काफ़ी लंबी वीडियो थी, बैठ बैठ कर भी हम सुन सुन कर भी थक गए। I think thirty seven minutes की वीडियो थी, लेकिन टॉपिक बड़ा मज़ेदार था, तो इसलिए मुझे ना मजबूरन मतलब ना उठाने उठानी पड़ी। काफ़ी हंस रहे थे आलोक साहब मतलब ना वीडियो में, चैलेंज भी काफ़ी बातों पर किया। चलो भाई हम उनके एक्सेप्ट नहीं कर सकते, वो बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, मैं इससे इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ।
बात बातों से लग रहा है भाई, उनके रिएक्शन से पता चल रहा है कि वो वाकई बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे और बड़ी सुलझी हुई ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं।
ले, लेकिन लेकिन भाई इधर गलतियां भी तो हमारी हैं ना। अब हमने कुलभूषण कुलभूषण यादव जो है कुलभूषण यादव जो है हमने पकड़ा।
नहीं, गलतियां ठीक है। हम्म।
मैं भी एक्सक्यूज़ करता हूँ अपनी एक बात से, क्योंकि मुझे उस वक्त पता नहीं था, लेकिन मैंने एक बात की थी उस वक्त, वो क्या नाम है जो मारा गया है, निजर, उसका नाम मुझे कंप्लीट याद नहीं है। खैर निजर जो मारा गया है कनाडा के अंदर, तो उसका मैंने एक एक वीडियो में कहा था कि जिस तरह आलोक साहब की वीडियो थी, तो मैंने कहा था कि जिस तरह कुलभूषण, क्योंकि आलोक साहब ने एक वीडियो में कहा था ना कि कुलभूषण को आप टेररिस्ट कहते हैं, तो कुलभूषण के हाथ में कौन सी पाकिस्तानी गन देखी थी, पाकिस्तानी ने कौन सा पिस्टल देखा था, तो ऐसा कोई पिक नहीं थी कुलभूषण की। मेरे पास तो खैर नहीं है, पता नहीं अब किसी खुफिया एजेंसी के पास है कि नहीं है, लेकिन ये मैं फिर जो था ना इसी को जो निजर मारा गया था इसको टेररिस्ट कहा था आलोक साहब ने वीडियो में। तो मैंने काउंटर करते हुए ये कहा था कि जिस तरह कुलभूषण पाकिस्तान में पाया गया तो वो टेररिस्ट नहीं है इंडिया के लिए। तो इसी तरह जो निजर है वो कनाडा में पाया गया, वो कैसे टेररिस्ट है इंडिया के लिए, जबकि निजर के हाथ में बंदूक नहीं थी और क्या नाम है कुलभूषण के हाथ में बंदूक नहीं थी। तो उस पर फिर मुझे लोगों ने, मतलब मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में लोगों ने वीडियो भी सेंड की जहाँ वो गन चला भी रहा है, गन उसके हाथ में भी है और वो बाकायदा ट्रेनिंग भी ले रहा है गन की। तो इसलिए मैं उस बात से भी एक्सक्यूज़ करता हूँ अपनी, मैं उस बात से माज़रत ख्वाह हूँ कि मैंने बात जो है ना गलत बयानी की है, और जो गलत बयानी हो उसको खुले दिल से मान लेना चाहिए। यही मर्दानगी भी है और यही इंसानियत भी है। जब आपको सबूत मिल जाए उस पर चैं बैं करने की बजाय उसको मान लेना चाहिए। तो मेरे इल्म में उस वक्त नहीं था, मेरे इल्म में जब आया तो मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ कि निज्जर के हाथ में बंदूक भी देखी, उसको ट्रेनिंग करते हुए भी देखा, उसको चलाते हुए भी देखा, और बड़ी मतलब ना जो एडवांस किस्म की गन वो यूज़ कर रहा था। तो खैर कुलभूषण टेररिस्ट है कि नहीं है, लेकिन जो है निजर जो है एज बतौर इंडिया के लिहाज से वो एक टेररिस्ट है और उन्होंने उसको टेररिस्ट बंदूक की ट्रेनिंग करते हुए साबित भी किया। अब कुलभूषण के मामले में जिस तरह आलोक सर ने भी कहा, कुलभूषण के मामले में हमने कौन से सबूत दिए हैं? जो हमारे वकील साहब गए थे आईसीजे में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, तो वो क्यों नहीं प्रूव अभी तक कर सके? क्या मसला क्या आ रहा है अभी तक? कुलभूषण को अगर तो वो टेररिस्ट हैं तो उसकी सज़ा क्या है? सिर्फ सिर्फ फांसी है, सज़ा मौत है। तो क्यों नहीं पाकिस्तान अभी तक या पाकिस्तान के जो अदारे वो उसको फांसी तक पहुंचाए? सवाल तो बनता है रहमतुल्लाह, सबूत नहीं है तो अभी तक सबूत है तो अभी तक बचा बचा के उसको क्यों रखा हुआ है?
बिल्कुल।
अगर सबूत नहीं है तो फिर छोड़ दो उसको।
बिल्कुल इस तरह बनता है, क्योंकि
अब हमें अंदर की स्टोरी का नहीं पता अंदर की स्टोरी क्या है, लेकिन बाहर से देखने से तो यही महसूस हो रहा है ना कि अगर उनके खिलाफ सबूत है तो उसको लटकाओ चौराहे में, अगर नहीं है तो उसको छोड़ दो, सिंपल। अगर आप केस हार चुके हो आईसीजे में तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में।
पता नहीं ये क्या मसला है, बाहर से देखने में तो यही है कि इंडिया इसमें जो है ना सच्चा है, पाकिस्तान झूठा है, तो मतलब ऊपर से देखने में को है जो केस भी आ चुका तो उनको वापस कर देना चाहिए। अब अब हमारा तो कोई मतलब भी नहीं ना रहा, क्योंकि हमारे पास उस पहले कोई प्रूफ ही नहीं है।
भाई जिस पर हकीकत में साबित हुआ था ना हमारे, जिसने हमारे दो शहरियों को कत्ल शहीद किया था, जिसने हमारे शहरियों की जान ली थी, रेमंड डेविस अमेरिका का जो बंदा था, उसको पता भी नहीं चलने दिया। हमारी एजेंसीज ने, हमारे इदारों ने कहा कि तुम जाओ भाई, हमसे कम भारी हो चुका। उधर हम नहीं भौंके, उधर हम नहीं बोले, साबित भी हो गया था कि उसने मारा है, वीडियो भी थी, सारा कुछ था, लेकिन फिर भी नहीं।
और यार वो कहते हैं कि उसको हवालात में मैकडोनल्ड के बर्गर्स खवाए खिलाए गए हैं।
बड़ी खातर तवाज़े की गई भाई उसकी।
बड़ी खातर की गई थी। देख ले यार उसको मार देते।
तो फिर यही हमारी इज्जत होगी ना। अभी एक और न्यूज़ है जो मेरे लिए बड़ी शॉकिंग है भाई, आपको बेइज्जती भी महसूस होगी। मैं तो मेरा तो बीपी आई है तब से जब से मैं सुन रहा हूँ। बाकी तमाम कंट्रीज को इंडिया ने इशू कर दिए हैं वीजे क्रिकेट को, पाकिस्तान की टीम को अभी इशू नहीं किया।
पाकिस्तानी टीम को?
हाँ जी, बाकी तमाम कंट्री को तकरीबन इशू हो गए हैं तकरीबन, आई थिंक पाकिस्तान को अभी तक इशू नहीं हुआ है। इसका मतलब क्या है कि दल्लो यार कितना इनके लिए पैसा अजीज है, बेगैरतों के लिए, कमीनों के लिए। मैं कहता हूँ कि मैं हर वीडियो में उनकी सिर्फ इसी पर टॉपिक पर बात करूँ। आप मेज़बान थे बेगैरतों कमीनों, झोली चुको। आप झोली चुक जिसको नहीं समझ आएगी उसको मैं बता देता हूँ, झोली चुक होता है जो हर वक्त कासा लेकर अपनी झोली फैला कर सबसे मांगता फिरता है। ये वो है झोली चुक हमारे क्रिकेटर्स और हमारा पीसीबी बना हुआ है।
भाई इनके लिए इनके लिए सिर्फ पैसा ही ना सारा कुछ है।
बेगैरत दल्ले नहीं तो पीसीबी मेज़बान था, मैं अभी से ज़्यादा ना नहीं बोल सकता। पीसीबी मेज़बान था, इंडिया ने कहा कि हमने भाई नहीं पाकिस्तान में जाना, तो इन्होंने कहा नहीं जी आ जाओ आ जाओ, आप जहाँ कहेंगे हम आपको खिला देंगे। उन्होंने सेलेक्ट किया, उन्होंने श्रीलंका सेलेक्ट किया और जो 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 मेन्यू था, जो जो वेन्यू था उधर ही खेले। लेकिन ये दल्ले बेगैरत ऐसे को झोली चौक को किसी हराम की औलाद है, किसी पता किसकी औलाद में ये प्योंद है। आज इंडिया उनको बजाय इसके उधर ना जाने के, आज इंडिया भी वीज़ा भी नहीं दे रहा, फिर भी कह रहे खुदा के लिए हमारे वीज़े खोल दो। और लख दी लानत हमारे पाकिस्तान होने पर। बोलो इस पर आप क्या बोलते हो रहमतुल्लाह। मैं ये बाकी वीडियो में जो छोड़ो, मेरा बीपी आई है जब से मैं ये न्यूज़ सुन रहा हूँ अभी तक तमाम कंट्री को वीज़े इशू हो चुके हमारे नहीं है।
तो भाई हमें तो इस बात का पहले ही इदराक था कि ये कुछ आने वाले वक्तों में होगा, क्योंकि जब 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 ये होस्ट थे ना तो इन्होंने ये बहुत गलत किया।
बजाय इसके कि ये कहते हैं कि भाई हम नहीं खेलेंगे, हमें भी कोई और वेन्यू दो,
अगर इंडिया ने जवाब दिया कि हम पाकिस्तान में आके नहीं खेल सकते तो ये भी जवाब दे देते कि भाई हम ठीक है आप नहीं आएंगे तो आपकी वजह से हमारा कौन सा जो टूर्नामेंट है वो बंद हो जाएगा या खेलेंगे नहीं, तो उस वक्त इनको जवाब दे देना चाहिए।
ये भी ना जाए, दफा होती।
भाई मैंने जो इनका रिजल्ट निकाला ये ऐसे ही है, माई बाप इनके लिए सिर्फ पैसा है, चाहे पीसीबी हो चाहे हमारा मुल्क के जितने भी बड़े इदारे हों सब।
यार कोई सेल्फ एस्टीम, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट, कोई चीज नाम होता है कि नाम ही रख लेते हैं।
नहीं आप नहीं आपको लगता है कि हमारे किसी भी जो इदारा है या कोई भी पूरे मुल्क में
वो हमारा मजाक उड़ा ले, इतना मजाक तो मैं कहता हूँ किसी कंट्री का बनी, पूरी दुनिया खंगाल लो, अफगानिस्तान का बनी हुआ होगा, किसी कंट्री के इतना ही हम सारी मतलब 200 कंट्री में से सबसे एंड पर हम हैं।
भाई बहुत गिरे गिरे पड़े हैं, हराम खोर हैं ये, यकीन जाने पैसे के अलावा इनको कुछ भी नहीं दिखाई देता।
बेगैरत दल्ले झोली चौक दिए कमीने टाइप के इंसान है।
जी रहमतुल्लाह जी रहमतुल्लाह
ऊपर से बातें बेगैरत करते हैं, कैमरों में आकर हमने वो कर दिया, इंडिया ने वो कर दिया, और आपकी बेगैरती और दलाई दलाली इधर ही बेगैरतों शाम आ जाती है कि इंडिया आपको वीज़ा नहीं इशू कर रहा, और आपने आप मेज़बान थे, आप झोली चुक कर आप कहीं कभी पैड लेकर कभी बेगैरतों की तरह कहीं जा रहे थे, कभी बेगैरतों की तरह कहीं जा रहे थे।
रहमतुल्लाह आप कुछ बोलना चाहो।
मेज़बानी आप थी, आप फाइनल अपना पाकिस्तान में नहीं करा सके, आप मेज़बान थे। मर जो यार, चुल्लू पर पानी में डूब कर मर जाओ। और बाकी वीडियो पर हमने क्या रिएक्शन मना करना है।
बिल्कुल इस तरह ही है यार। मैं चाहे
वो हंसते हैं हम पर, पूरी दुनिया हम पर हंस रही है। 200 कंट्री हम सुपर एटमी पावर होने के बावजूद, एटमी पावर एटमी पावर, और बत्ती बना कर ले लो, जा ले सकते हो एटमी पावर।
मैं कहता हूँ कि अभी भी इनके पास टाइम है, ये कहें कि हम इंडिया में नहीं खेलने जाएंगे।
मैं इसलिए कहता हूं, मैं इसलिए कहता हूं, मुझे शर्मिंदगी होती है, मैं पाकिस्तानी हूं।
कौन नहीं नहीं कौन का है किस में इतनी नहीं किस किस में इतनी गैरत है कि वो इंडिया को जवाब दे कि भाई हम नहीं खेलेंगे।
आज तुम्हें भी शर्मिंदगी होनी चाहिए कि हम हम पाकिस्तानी हैं।
पीसीबी में है
मैं इसलिए कहता हूं, मुझे शर्मिंदगी है कि मैं पाकिस्तानी हूं। वो कैमरे पर आके जो चश्मिश अंकल है, वो बकवास पे बकवास, बकवास पे बकवास, बकवास पे बकवास। ये हमारा रेपुटेशन, ये हमारी इज्जत है
क्या?
इसी तरह ये देखने को हमारा जो निगरान वज़ीर आज़म है उसके काम क्या है, निगरानी करना, वो देख लीजिए।
यार। बस और कोई इस पर रिएक्शन मुझसे हो जाता है। मेरे बाप, मेरा सर फटने को आ गया जब से मैंने न्यूज़ किया है।
उसने भी जाके असम्बली में, यूएन असम्बली में जाकर ये कश्मीर का मुद्दा फिर से उठा दिया।
नहीं तो ये बनता है उसके लिए।
बकवास पे। और सिर्फ
यार वो देखें हमें
ये कश्मीर क्या, ये अपने आप को बचा लेना, ये जो इनके साथ पूरी दुनिया में जाकर हंसाई हो रही ना, ये है ही किसी
हम।
पता नहीं यार।
को। मैं अब इससे ज़्यादा यार बस ठीक है, मिलते हैं नई वीडियो में आपके साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।